Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question 15। What is that fraction which when multiplied by itself gives this much? तो ये क्वेश्चन बहुत आसान है। हम क्या करेंगे, इसमें पहले मान लेंगे कि let that fraction be x, ठीक है, और उस fraction को उसी fraction में मल्टीप्लाई करने के बाद जो है इतना आता है, ठीक है। तो हमारा बन जाएगा इक्वेशन, फिर सॉल्व कर लेंगे। तो let that fraction be x, let that fraction be, let that fraction be x। तो हम जानते हैं कि x multiplied by x must be equal to this much, means zero point zero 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 five three three six one. It implies you can write here x square is equal to zero point zero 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 five three three six one. Taking square root on both sides, हमें मिलेगा x is equal to square root of this one, zero point zero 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 five three three six one, right. अब यहाँ पर Square root निकाल लेंगे, तो जीरो पॉइंट यहाँ पर लिखेंगे zero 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 and five three three six one. तो यहाँ पर Square root निकालने के लिए हमें पेयर बनाना पड़ेगा, तो यहाँ से बना लेते हैं पेयर। तो ये आपका पेयर बन चुका है। नाउ अब क्या करना है कि यहाँ पर देखिए डेसिमल के लेफ्ट साइड में केवल एक जीरो है, तो हम यहाँ पर शॉर्टकट तरीका अपना सकते हैं। मीन्स 0.00 लिखा हुआ है, तो जीरो पॉइंट हम इस जीरो पॉइंट के लिए जीरो पॉइंट लगा सकते हैं क्योंकि जीरो से जाएगा पहली बार। और यहाँ पे जो डबल पेयर जीरो है ना, इसके लिए एक जीरो यहाँ लगा सकते हैं, उसके बाद जीरो फाइव में ले जाएंगे, ठीक है। तो 0.00 का मतलब क्या, हमने यहाँ तक सॉल्व कर लिया है, यहाँ तक हमने कर लिया, या शॉर्टकट में 0.0 आएगा यहाँ से यहाँ तक। अब जीरो फाइव जो लास्ट में यहाँ पर है उसमें ले जाएंगे, तो उसमें ले जाने के लिए हमें टू से ले जाना पड़ेगा पहले पहले। तो टू प्लस टू, टू टू जब फोर होगा, और यहाँ रखेंगे फोर, माइनस करेंगे मिलेगा वन, और ये हो जाएगा थर्टी थ्री। यहाँ पर ऐड करेंगे मिलेगा फोर, और अब जाएगा थ्री से, तो थ्री थ्री जा नाइन एंड थ्री फोर जा ट्वेल्व, माइनस करेंगे मिलेगा आपको फोर, और ये हो जाएगा सिक्स वन, ऐड करेंगे मिलेगा आपको फोर्टी सिक्स। और आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर कब से कितने जाएगा, वन से जाएगा, तो वन से मल्टीप्लाई करके ले जाएंगे तो वन सिक्स जा सिक्स वन, ठीक है, कैंसिल आउट हो गया। मीन्स यहाँ पर गया था टू से, फिर थ्री से एंड फिर वन, फाइनली। सो हमारा Square root आ गया है कितना, zero point zero, zero point zero two three one, sorry. So our answer is this much, मतलब कि यही हमारा fraction है, वो डेसिमल fraction है, जिसको यदि मल्टीप्लाई करेंगे इसी में तो इतना मिल जाएगा। Okay, and this is your answer. Thank you so much for watching, bye.